Exercise 10.2 का question number fifth, prove that the perpendicular at the point of a contact to the tangent to a circle passes through the center. यानी कि आपको बताना है अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं at the point of contact to the tangent, यानी कि अगर एक सर्कल दिया है, सर्कल में हमारा टेंजेंट है, वहाँ से जहाँ पर पॉइंट टच करता है उस सर्कल में, तो आपको बताना है कि वहाँ से अगर परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं तो सेंटर से पास होगा, आपको ये बताना है। समझिएगा एक बार और प्यारे बच्चों, ये सर्कल है, सर्कल में क्या कहता है और एक नीचे टेंजेंट है, जहाँ सर्कल और टेंजेंट जिस पॉइंट पे मिले हैं वो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट कहलाएगा। अगर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से अगर हम कोई परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं, 90 डिग्री एंगल कोई ड्रॉन करते हैं, तो कहता क्या है सेंटर से पास होना चाहिए, ये आपको प्रूव करना है। So first of all write what we have to given, we have to prove that, हमको प्रूव क्या करना है वो लिखना पूरी स्टेटमेंट के तौर पे, इसलिए मैंने पहले से स्टेटमेंट लिख दिया ताकि आपको आसानी पड़े। We have to prove that the line perpendicular to A B, जो लाइन परपेंडिकुलर है ए बी के at point P passes through the centre, वो पास से होना चाहिए सेंटर से, ठीक है। हमको प्रूव क्या करना है, प्रूव दिस। अब हम इसको प्रूव करेंगे by contradiction method. Contradiction method यानी विरोधाभास। Let us assume that the perpendicular to A B, हम मान के चलते हैं जो हम परपेंडिकुलर ड्रॉन कर रहे हैं ए बी पे एट अ पॉइंट पी से, वो पास नहीं हो रहा पहले सेंटर से, ठीक है। Let it pass through the another point O dash, O dash से पास हो रखा है और ओ पॉइंट हमारा ये जगह ओ डैश और O point. As perpendicular to A B at P passes through the O dash, अगर हम यहाँ से कोई परपेंडिकुलर बनाते ओ डैश है जो कि जो सेंटर से पास नहीं होगा तो 90 डिग्री बनना हम मानते हैं। अगर O is the centre, अगर ओ सेंटर होता है, O is the centre of the circle, P is the point of contact, हमको एक थ्योरम ने पढ़ी थी, याद करो 10.1 थ्योरम, उसमें क्या बोलता है कि अगर हम सेंटर से कोई भी लाइन ड्रॉन करते हैं पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट पर, सेंटर ये रहा ओ, अगर पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट ये रहा पी, अगर हम कोई भी लाइन ड्रॉन करते हैं तो वो 90 डिग्री का बनना चाहिए था। चलो ठीक है, मान लेते हैं हमें 90 डिग्री बनेगा। We know that line joining the center and the point of the contact to the tangent to the circle are perpendicular to each other. क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। जो स्टेटमेंट अभी मैंने बोली उसका ही मीनिंग लिख दिया, यानी कि सेंटर से, ठीक है, कोई लाइन ड्रॉन करता हूँ टेंजेंट पर तो परपेंडिकुलर बनेगा, या सेंटर से कोई लाइन ड्रॉन करता हूँ पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट पर, पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट यानी कि क्या, टेंजेंट का जो पॉइंट है। तो बेटा ये हमारा 90 डिग्री हो, ओ पी बी 90 डिग्री। दोनों इक्वेशन को आप कंपेयर करिएगा, दोनों अगर 90 डिग्री तो दोनों इक्वल होगा कि नहीं होगा। Comparing equation 1 and 2, this is O dash P B is equals to O P B हमारा कहलाएगा।
इन दोनों में डायग्राम में एक चीज कंसंट्रेट करिएगा, angle O dash P B छोटा निकलेगा ना, किससे छोटा निकलेगा, ओ पी बी से छोटा निकलेगा ना, तो भाई छोटा निकल गया। भैया देखिएगा, एक तरफ तो आप कह रहे हो कि दोनों बराबर हैं, ठीक है, और एक तरफ कह रहे हो आप छोटा भी है, डायग्राम देखते सो भैया ये पॉसिबल नहीं हो सकता। O dash P B is equal to O P B is not possible, but ये एक कंडीशन में पॉसिबल हो जाएगा अगर ओ डैश पी बराबर हो जाए, कोइंसाइड उसके जहां पर वो लाइन है उसी लाइन के जस्ट ऐसे हो जाए, कोइंसाइड हो जाए, तब उस कंडीशन बराबर हो जाएगा, यानी कि एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन ऐसी ही आ जाती है तो वो बराबर। So O dash P B is equals to O P B is not possible. It is only possible when the line O dash P coincide with P O P. जब O dash P एक दूसरे इसी के ऊपर कोइंसाइड कर जाए। Therefore the perpendicular to AB through the passes through the center. फिर तो सीधी सी बात है, जो अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं point of the contact P से, वो सेंटर से ही पास होगा। यही तो प्रूफ करना था अपन को, ठीक है बेटा।